हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आप सभी विद्यार्थियों का Dharmendra Garg इंग्लिश क्लासेस में एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आज हम चर्चा करने वाले हैं एक मशहूर कवि डब्ल्यू डब्ल्यू गिब्सन द्वारा लिखी गई कविता ए बॉय सॉन्ग्स के बारे में। ए बॉय सॉन्ग्स कविता ट्वेल्थ क्लास में इंग्लिश कंपलसरी के सिलेबस में निर्धारित रेनबो टेक्स्ट बुक में दूसरे नंबर की कविता है। पिछले वीडियो में मैंने आपको पहले नंबर की कविता द नोबल नेचर को व्याख्या सहित समझाया था। अब मैं आपको बता दूं, आज के इस वीडियो में ए बॉय सॉन्ग्स कविता की हर एक लाइन का हिंदी व इंग्लिश दोनों भाषाओं में अनुवाद किया गया है। कठिन शब्दों का अर्थ स्पष्ट किया गया है तथा अंत में बोर्ड परीक्षा में पूछे जाने वाले शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस एवं एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आंसर को समझाया गया है। मुझे पूरा विश्वास है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप इस पोएम से संबंधित समस्त प्रश्नों का जवाब पूरे आत्मविश्वास से लिख पाएंगे। मुझे प्रोत्साहित करने के लिए मेरे इस वीडियो को लाइक व सब्सक्राइब करें। Dear students, a boy songs का हिंदी अर्थ होता है एक बालक का गीत। This poem is composed by Wilfrid Wilson Gibson. बगल में आप पोइट की फोटो देख पा रहे हैं। चलिए सबसे पहले कविता का पठन यानी रेसिटेशन करते हैं। Poem, because I set no snare but leave them flying free, all the birds of the air belong to me. From the blue tit on the slope to the eagle on the height, uncaged they come and go for my delight. And so the sunward way I soar on the eagle's wings, and in my heart all day the blue tit sings. यह 12 लाइंस में लिखी एक शॉर्ट पोइम्स, एक शॉर्ट पोइम है जो रीडर्स के लिए एक महत्वपूर्ण मैसेज कन्वे करती है। चलिए अब पोइम को अनुवाद सहित पढ़ते व समझते हैं। सबसे पहले लाइन 1 टू 4।
Because I set no snare but leave them flying free, all the birds of the air belong to me. Word meanings. इन चार लाइनों में दिए गए कठिन शब्दों का अर्थ समझते हैं। Because I, आई, आई इस चार लाइनों में पोइट डब्ल्यू डब्ल्यू गिब्सन के लिए यूज हुआ है। Set no snare, set means to put, रखना, बिछाना। Snare a device use for catching small animals and birds, that is a trap. Snare जाल को कहा जाता है, जैसे आप इमेज में देख पा रहे हैं। Leave to go away from a place, छोड़ देना, जाने देना। Free, free not tied up और इन ए केज, यानी आजाद, मुक्त। Belong to be owned by somebody, किसी का होना, किसी के स्वामित्व में होना। Now translation in Hindi. Because I set no snare, क्योंकि मैं पक्षियों को फंसाने के लिए जाल नहीं बिछाता। Because I set no snare, because क्योंकि आई, पोइट कह रहा है, I set no snare, snare mean जाल, मैं पक्षियों को फंसाने के लिए जाल नहीं बिछाता। But leave them flying free, बल्कि उन्हें स्वतंत्र रूप से उड़ने देता हूँ। All the birds of the air belong to me, इसलिए हवा में उड़ने वाले सभी पक्षी मेरे ही हैं। इन चार लाइनों में ये दिखाया गया है कि जो पोइट है वो एक बर्ड लवर है, पक्षी प्रेमी है। He does not like to catch the birds, पक्षियों को पकड़ना उसे अच्छा नहीं लगता। अब बात करते हैं translation in English. Because the poet says that he does not set snare to catch the birds, rather he lets them fly free in the sky. Therefore all the birds of the air belong to him. Next lines, lines from 5 to 8. From the blue tit on the slope to the eagle on the height, uncaged they come and go for my delight. Blue tit, सामने आप देख पा रहे हैं ब्लू टिट, एक small European bird with a blue head, wings and tail and yellow parts underneath. एक छोटा सा पक्षी होता है, एक चिड़िया होती है जिसका जो सिर होता है वो नीले कलर का होता है विंग्स होती हैं, टेल होती है, पूंछ होती है, येलो पार्ट्स अंडरनीथ, और नीचे पेट वाला जो हिस्सा होता है वो हल्का येलो कलर का होता है। ईगल, ईगल बाज, एक लार्ज बर्ड ऑफ प्रे, बहुत बड़ा शिकारी पक्षी होता है। With a sharp curved beak, जिसकी पैनी और मुड़ी हुई चोंच होती है, वेरी गुड साइट, बहुत अच्छी दृष्टि होती है। या पिक्चर में देख पा रहे हैं आप स्लो, जंगली बेर का, जंगली बेर को स्लो कहा जाता है। तो बर्ड मीनिंग्स में हमने बात की ब्लू टिट के बारे में, एक छोटी चिड़िया होती है। स्लो बिटर वाइल्ड फ्रूट, एक कड़वा जंगली बेर का पेड़ होता है या बेर होता है। Eagle large bird of prey, बड़ा सा शिकारी पक्षी होता है, with a sharp curved beak and very good sight. Uncaged, third line में तीसरा वर्ड है uncaged. Uncaged means free, not in the trap, आज़ाद, जो जाल में बंद नहीं है। और अंतिम लाइन का लास्ट वर्ड है डिलाइट, जॉय और प्लेजर। डिलाइट कहते हैं आनंद को, खुशी को। Now translation in Hindi कि from the blue tit on the slough to the eagle on the height. कवि कह रहा है कि जंगली बेर के वृक्ष पर बैठी ब्लू टिट चिड़िया से लेकर, from the blue tit on the slough, slough बेर का पेड़, बेर के पेड़ पर बैठी हुई ब्लू टिट चिड़िया से लेकर to the eagle on the height, ऊँचे आसमान में उड़ने वाला बाज पक्षी, ये सभी uncaged they come and go for my delight, ये सभी स्वतंत्र रूप से, अनकेज्ड स्वतंत्र रूप से मेरे आनंद के लिए आते और जाते हैं। Now translation in English, the poet says that from the blue tit on the slough to the eagle on the height, all these words freely come and go to his delight. Next lines, now lines from 9 to 12. So the sunward way I soar on the eagle's wings, and in my heart all day the blue tit sings. Word meaning, सबसे पहले कठिन शब्दों के अर्थ की बात करते हैं। Sunward means towards the sun, सूर्य की तरफ। Next word is soar, to fly very high in the air, आसमान में बहुत ऊँचा उड़ना। एंड विंग्स मीन्स फेदर्स, पंख। Now translation in Hindi. And so the sunward way I soar on the eagle's wings. Poet कह रहा है और इस प्रकार मैं ईगल्स विंग्स यानी बाज के पंखों पर सूर्य की ओर, so the sunward way I soar on the eagle's wings, और इस प्रकार मैं बाज के पंखों पर सूर्य की ओर आकाश में ऊपर ऊंचाई पर उड़ता हूँ। And me and in my heart all day the blue tit sings, in my heart और मेरे हृदय में ऑल डे पूरा दिन ब्लू ब्लू टिट चिड़िया गाती रहती है। Now translation in English, thus the poet says that he soars on the eagle's wings towards the sun, and in his heart all day a blue tit keeps on singing.
अब हम बात करते हैं poet's views about the poem, जो कवि के विचार हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू गिब्सन के जो विचार हैं, इस कविता के जरिए जो उन्होंने व्यक्त किए हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले इन इंग्लिश, सबसे पहले अंग्रेजी में हम उसके विचारों को रीड करते हैं। The poem is about nature's precious gift of freedom to all its inhabitants. ये कविता प्रकृति के बहुत ही अमूल्य या बहुमूल्य उपहार स्वतंत्रता के बारे में है, इस पृथ्वी पर रहने वाले इसके सभी निवासियों के लिए। Like man, birds also have the right to live freely, यानी व्यक्तियों की तरह, मानवों की तरह पक्षियों को भी स्वतंत्र रहने का अधिकार होता है। The poet is a bird lover, कवि एक पक्षी प्रेमी है। He advocates for the freedom of birds, पक्षियों की आज़ादी उसे अच्छी लगती है। He sets no snare to catch the birds, पक्षियों को पकड़ने के लिए वो जाल नहीं बिछाता। The flying birds give him delight, उड़ते पक्षी उसे आनंद देते हैं। He imagines that he soars higher and higher towards the sun on the eagle's wings. वो ये कल्पना करता है कि वो ऊंचे से ऊंचे सूर्य की तरफ उस बाज के पंखों पर उड़ रहा है, ऊपर जा रहा है। He feels a blue tit on a slough is singing in his heart. वो महसूस करता है कि एक ब्लू टिट जो बेर के पेड़ पर बैठा हुआ है वो उसके हृदय में गा रहा है। तो poet successfully establish an emotional bond with the birds by showing empathy towards them. कवि ने सफलतापूर्वक एक इमोशनल, एक भावनात्मक संबंध स्थापित किया है पक्षियों के साथ में, उनके प्रति एम्पैथी यानी सहानुभूति या समानुभूति दिखा करके। He has a humanitarian approach, उसकी एक मानवतावादी दृष्टिकोण है। तो the message, the message of the poem to humanity is that, इस कविता का जो मैसेज है पूरी मानव जाति के लिए, पाठकों के लिए, वो यही है कि we should live lovingly and peacefully with other animals, कि हमें दूसरे जानवरों, पक्षियों के साथ आनंद, अ, पीसफुली, शांति के साथ में, लविंगली, प्रेम के साथ रहना चाहिए, रेस्पेक्टिंग देयर फ्रीडम, उनकी स्वतंत्रता का सम्मान करते हुए। अब हम इन्हीं विचारों को हिंदी में पढ़ते हैं। कविता प्रकृति के सभी निवासियों के लिए बहुमूल्य उपहार स्वतंत्रता के बारे में है। मानव की तरह पक्षियों को भी जीवन में स्वतंत्र रहने का अधिकार है। कवि एक पक्षी प्रेमी है, वह पक्षियों की स्वतंत्रता की वकालत करता है, वह पक्षियों के लिए जाल नहीं बिछाता है, उड़ते पक्षी उसे आनंद देते हैं और वह कल्पना करता है कि वह बाज के पंखों पर सूर्य की ओर यात्रा कर रहा है। वह महसूस करता है कि एक ब्लू टिट चिड़िया उसके हृदय में गा रही है। कवि समानुभूति दिखाकर पक्षियों के साथ भावनात्मक संबंध सफलतापूर्वक स्थापित करता है और कवि मानवतावादी दृष्टिकोण रखता है।
कविता का जो संदेश है, यानी कविता का जो संदेश है मानव जाति के लिए यही है कि हमें दूसरे जानवरों, पक्षियों के साथ उनकी स्वतंत्रता का सम्मान करते हुए प्यार और शांति के साथ रहना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि कवि के विचार जो ऊपर इंग्लिश भाषा में दिए हुए हैं उसमें जो कठिन शब्द थे उनके अर्थ के बारे में। तो उसमें एक कठिन शब्द था प्रेसस। प्रेसस का मतलब होता है बहुमूल, कीमती। दूसरा शब्द था उसके अंदर इनहेबिटेंट्स, निवासी, मैनिफेस्टेशन, किसी चीज़ का प्रकटीकरण, वर्ल्ड लवर, पक्षी प्रेमी, एडवोकेट्स फॉर, समर्थन करना, फ्रीडम ऑफ बर्ड्स, पक्षियों की स्वतंत्रता, सेट नो स्नियर, जाल नहीं बिछाता, और ब्लूटिट एक पक्षी का नाम है, चिड़िया का नाम, गिव मीन्स देना, डिलाइट आनंद, ईगल मीन्स बाज और स्लो मीन्स बेर का पेड़, इस्टेब्लिश स्थापित करना, इमोशनल बॉन्ड भावनात्मक संबंध, एम्पैथी सहानुभूति और ह्यूमैनिटेरियन मानवतावादी। तो ये कुछ कठिन शब्द थे जो कवि के जो विचार व्यक्त हुए हैं उसमें इंग्लिश में, उसमें ये सारे शब्द आए हुए थे। तो उसका विद्यार्थियों की मदद के लिए मैंने यहाँ पर हिंदी में उनका जो ट्रांसलेशन था वो दिया। अब हम बात करते हैं, अ, इस पोएम से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्वेश्चंस, जैसे कि मैंने आपको सिलेबस, अ, में बताया था कि, अ, रेनबो टेक्स्ट बुक में जो पांच पोइम्स दे रखी हैं उनमें से दो तरीक, अ, इसमें, अ, दो तरीके के प्रश्न आते हैं, एक एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्वेश्चंस और दूसरे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो जो एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्वेश्चंस आते हैं संख्या में वो दो होते हैं, विद्यार्थियों को एक करना होता है। तो एक एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्वेश्चंस ये 2018 में बोर्ड की परीक्षा में पूछा गया था। तो विद्यार्थियों की मदद के लिए मैंने यहाँ पर दिया हुआ है कि इस तरह का, आ, इस तरह के दो क्वेश्चंस पेपर में सेट किए जाएंगे, एक विद्यार्थियों को अटेम्प्ट करना और ये चार अंकों का होगा। तो देखिए, because I sat no snare, ये एक्सट्रैक्ट यहाँ दिया हुआ है। Because I sat no snare and leave them flying free, all the birds of the air belong to me, from the blue tit on the slough to the eagle on the height. तो इसमें दो प्रश्न हैं, दो दो मार्क्स के प्रश्न हैं। तो क्वेश्चन वन है इसमें कि name the words from the passage और where is the blue tit sitting. और दूसरा क्वेश्चन था कि who belongs to the writer और why day, why do they belong to the writer. तो उसके आंसर्स नीचे यहाँ दे रखे हैं। पहला प्रश्न name the words from the passage, तो पैसेज से जो वर्ड, जो यहाँ पर वर्ड्स दे रखे हैं पक्षियों के बारे में बात की है, वो ब्लू टिट और ईगल के बारे में बात की थी। और सेकंड इसमें जो प्रश्न पूछा गया था यहाँ कि where is the blue tit sitting, इसका जवाब नीचे दे रखा है कि blue tit sitting on a slough, एक बेर के वृक्ष पर बैठा हुआ है। सेकंड क्वेश्चन जो उसमें पूछा गया था कि who belongs to the writer और why do they belong to the writer, तो उसका आंसर यहाँ नीचे दे रखा है कि who belong to the writer, तो all the birds of the air belong to the writer, यानी एयर के जितने भी पक्षी हैं वो सभी राइटर से संबंधित हैं, राइटर के स्वामित्व में हैं, राइटर, अ, उन सभी को ऊपर एक लाइन में यहाँ पर ये कहा गया है कि all the birds of the air belong to me. अब प्रश्न ये है इसमें कि why do they belong to the writer? तो they belong to the writer because he does not set snare to catch the birds, क्योंकि वो पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल नहीं बिछाता, और he lets them fly free in the air, और वह खुले आसमान में मुक्त रूप से उनको उड़ने देता है। यानी वो पक्षियों की आज़ादी का समर्थन करता है, वो एक पक्षी प्रेमी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शॉर्ट टाइप आंसर। चार यहाँ पर संख्या में फोर प्रश्न यहाँ दिए हुए हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बोर्ड परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसी में जो पहला प्रश्न है कि why do all the birds belong to the poet, यानी सारे पक्षी पोइट से क्यों बिलोंग करते हैं। और इसका सेकंड प्रश्न है कि why are the birds able to come and go for the poet's joy, यानी सारे पक्षी कवि के आनंद के लिए क्यों आते हैं और जाते हैं। इसी में तीसरा प्रश्न था सी कि which birds does the poet mention in the poem A Boy's Song में यहाँ पर उसने कौन से पक्षियों की बात की है, कौन से पक्षियों का वर्णन किया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है डी कि what does the expression sunward way in the poem mean, poem के अंदर जो कि एक्सप्रेशन था सनवर्ड वे, सूर्य की तरफ, इसका क्या मतलब है। तो पहले प्रश्न का जो आंसर है वो यहाँ नीचे लिखा हुआ है। ये पूछा गया था कि why do all the birds belong to the poet, और इसके आंसर में यह लिखा हुआ है because the poet says that he does not set snare to catch the birds, rather he lets them fly free in the sky. वो ये कहता है कि वो जाल नहीं बिछाता पक्षियों को पकड़ने के लिए, बल्कि वो उनको खुले आसमान में उड़ने देता है स्वतंत्रतापूर्वक, इसलिए सारे पक्षी जो हैं एयर के belong to him. Second question जो ऊपर पूछा गया था, अ, सेकंड क्वेश्चन जो ऊपर पूछा गया था यहाँ कि why are the birds able to come and go for the poet's joy, तो इसके आंसर में यहाँ नीचे बी आंसर दे रखा है, poet says that from the blue tit on the slope to the eagle on the height all these birds come and go to his light because they are uncaged, क्योंकि वो बिल्कुल स्वतंत्र हैं, वो जाल में बंद नहीं है, वो आज़ाद हैं। थर्ड क्वेश्चन था कि which birds does the poet mention in the poem Boy's Songs में कौन से पक्षियों की बात की है, तो सी आंसर में है ब्लू टिट और ईगल, इन पक्षियों की स्पेशली उसने बात की है। और फोर्थ क्वेश्चन कि what does the expression sunward way in the poem mean, और जो फोर्थ क्वेश्चन था उसके आंसर में है कि sunward way means towards the sun, सूर्य की तरफ। The poet imagines that he soars higher and higher on eagle's wings.
तो इस तरीके से आज के वीडियो में आ, मैंने ए Boy's Song Poem की विस्तृत व्याख्या हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में की। मेरा पूर्ण विश्वास है कि ये वीडियो इस कविता के अर्थ, मीनिंग्स व वर्ड मीनिंग्स को ग्रास्प करने में विद्यार्थियों की पूरी मदद करेगा। तो इस तरह के और वीडियो प्राप्त करने के लिए मेरे channel Dharmendra Garg English class को आज ही सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and listening.